लो एन मेलकम बैक टोवर चैनल एक्सपेरिमेंट संटर 666 तो गईज यार आज की इस वीडियो में मैं बहुत खुश हूं क्योंकि मैंने खुद ही एक ट्राइपॉड बना लिया है वह भी सिर्फ इजी एंड होम होल्ड चीजों की मुझत से तो चलिए आपको दिखाता हूं क कि मैंने कैसे बनाया यह ट्राइपॉड है तो चलिए आज ही इस वीडियो को शुरू करते हैं जल जल लाइक का बटन दबा देखे तो गईज यह रहा हमारा ट्राइपॉड लाइजटन देल यह रहा हमारा ट्राइपॉड टा करते हैं रे जल शुरू तो यह भी सिर्फ देग्याशन वे बटनाया यह वारा ट्रू पूल फ्या श्राइब लाइए ट्स एक शुल सुवड गलंड हैं जल देखे यह जाँ़ शर हैं विज़ एक चार कि मुड देल तो गाइज यार इसे बनाने के लिए मैंने ले लिया था एक सिंपल सा पीवीची पाइप जो की मेरे चेस्ट के हाइट के बराबर का है और एक पुराना चार्जर का जो अड़ाप्टर खाली पड़ा था वो लेकर मैंने उसे फिक्स कर दिया हीट करके और नीचे के साइड में मैंने इस में पाइप को तीन होल किये और उसमें ड्रिल ड्रिल नट्स जो होते हैं उसे होल करके फिर मैंने थीन पाइप्स ले पीवीची पाइप्स और उसे भी होल करके थोड़ा सा स्लांट या स्लूप में काट दिया क्रॉस दोनों साइड से भी और मैंने उन ड्रिल नट्स को ड्रिल नट्स और बोल्ट्स को अच्छे तरीके से कस दिया यानि टाइट कर दिया और त्यार है हमारा होममेड ओरिजनल ट्राइपॉड और यहां पे मैंने कुछ एडिशनल ऐसे सिरीज लगाए हैं यह रही एक और वोल्ट की LED स्ट्रिप और इसके जो यहां पर है और टर्मिनल्स है इसे हम डायरेक्टली चार्जर के एडाप्टर से जो USB केबल होता है उससे करेंट कर देंगे तो चलिए आपको बताते हैं इसे कैसे चालू किया जाता है यह रहा एक चार्जर मॉडिल और उसके पीछ यह रहा माइनस और यह है प्लस और इसे हम डायरेक्टली उसी LED स्ट्रिप को करेंट करकर स्विच आउन कर देंगे मैं आपको अच्छी तरीके से कैमेरे में नहीं दिखा पाऊंगा लेकिन मेरी बात मानों यह बहुत लाइट यानि रोश्णी के देंगे जो में तिंग यानि चीज था वो है आप यहां पर अपना फोन इस तरह से लगा सकते हो और यहां से रोश्णी भी आईगी और यह कैमरा रेकॉर्डिंग भी करेगा और आपका वीडियो आपका यूटूबर बनने का सपना पूरा हो जाएगा हुआनी बनने का सबक्ष्णी प्पा। अपनल we ठाएग जाएग रत्रूबर बननी कि अदो और यहां से पीन का सबका यहां से पंवबर इस पार। अपनलしたस्ट मिलिएव था हो तो गाइज यहर कैसे लगा आपको हमारा ट्राइपॉस अगर अच्छा लगा हो तो लाइक करो शेर करो कमेंट करो और जलसेल चैनल को सब्सक्राइब कर लो में घख लगलो में तेकिले बाइब यहीं